कैसे हो साथियों, मैं हूं आपका अपना अभिनव तुषांशु पांडे और हमारी बहुत सारी बातें चल ही रही थी। हम लोगों ने एक नया जो है काम चालू किया था कि पूर्व प्रश्न पत्रों के प्रश्नों को देखकर जो है हम अपनी जानकारी पुख्ता कर रहे थे और इसी सिलसिले में आइए सबसे पहले मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे। हम बात कर रहे हैं कक्षा 12वीं के लिए चल रही भौतिकी की सीरीज़। ये एग्ज़ाम सीरीज़ है जिसको आप मिशन 2023 के नाम से हमारे एप्लीकेशन में भी देख सकते हैं, जहां आपको वीडियोस के अलावा एडिशनल कंटेंट मिलने वाले हैं। हम लोगों ने अभी तक क्या-क्या बातें कर ली हैं, तो यहाँ पर देखिए हम लोगों ने बायोसेवर्ट्स के नियम को, जो कि 2020 में पूछा गया प्रश्न था, इसके बारे में बातें की। उसके बाद में हम जो है बात कर रहे हैं इसके एम्पियर के परिपथ नियम के लिए जो है हमारा पहला प्रश्न 2022 में पूछा गया था। यहाँ पर जो है हम लोगों ने फिर हम लोगों ने क्या किया, एक आंकिक प्रश्न देखा, इसको बनाया, अप्रॉक्सीमेशन यूज़ किया और इसके बाद में हम लोगों ने 2019 में पूछे गए इस प्रश्न के बारे में भी चर्चा कर ली है। आज का हमारा प्रश्न क्या है? हमारा एक प्रश्न है चल कुंडली धारा मापी का वर्णन करना है। किस आधार पर? पहले तो नामांकित रेखा चित्र बनाना है और फिर सिद्धांत बताना है। अब नामांकित रेखा चित्र बताने के लिए सबसे पहले रेखा चित्र बना लेते हैं। आप भी जो है उठाइए, क्या उठाएंगे आप? आप भी उठा लीजिए पेन कॉपी और बिल्कुल तैयार हो जाइए नामांकित रेखा चित्र के लिए। हम लोगों ने दो स्थिर चुंबक ले लिए हैं, यानी परमानेंट चुंबक ले लिए हैं। ये चुंबक जो है यहाँ पर चुंबकीय बल रेखाओं को उत्पन्न करने का काम कर रहे हैं। इसके बाद में हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने यहाँ पर कोर ले लिया, एक लोहे से बना हुआ जो है कच्चे लोहे का बना हुआ एक क्रोड ले लिया। इस क्रोड के चारों ओर हम कुंडली लगा देंगे, मतलब यहाँ पर जो है हमको तार से बनी हुई कुंडली नजर आ रही है। अब जो है इससे क्या होगा भाई, सबके बारे में जो है जानते रहना जरूरी है। हम्म, तो ये कुंडली लगा दी जिसमें से जो है तार धा, धारा प्रवाहित होने वाली है। इसमें जो है धारा प्रवाहित होने के लिए इस तार के दो सिरे होने चाहिए। पहले सिरे को जोड़ने के लिए हम लोगों ने एक स्प्रिंग ले लिया और इस स्प्रिंग से जुड़ा हुआ हम लोगों ने यहाँ पर एक सिरा दे दिया जहाँ पर हम धनात्मक या ऋणात्मक कोई सा भी हिस्सा लगा देंगे। अब ये जो क्रोड है ये लटका हुआ मिलेगा आपको किससे, ये फास्फोरस ब्रॉन्ज की जो है एक रॉड से लटका हुआ आपको यहाँ मिलेगा। और इस तरीके से हम लोगों ने यहाँ पर दूसरा इलेक्ट्रोड जो है दूसरा इलेक्ट्रोड लगा दिया। अब इतना हो जाने के बाद में जो है अब इसके कार्यविधि के बारे में थोड़ा समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले देखिए कि यहाँ पर होता क्या है। यहाँ पर ये होता है कि चुंबकीय बल रेखाएं इस तरीके से यहाँ पर दिखाई देने लगती है, क्योंकि यहाँ पर परमानेंट मैग्नेट लगा हुआ है। इन परमानेंट मैग्नेट के बाद में जब हम इसके दो टर्मिनल मतलब ऋणात्मक और धनात्मक टर्मिनल से तार को कनेक्ट करके धारा प्रवाहित करने लगते हैं, तो जैसे ही धारा इस कुंडली से प्रवाहित होती है वैसे ही यहाँ पर चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होने लगता है और इस चुंबकीय प्रभाव के कारण यहाँ पर ये जो कुंडली है ये एक बल आघूर्ण का अनुभव करती है। इस बल आघूर्ण का जो है जो अनुभव होने लगता है, तो अब जितनी ज़्यादा भाई इसमें बल आघूर्ण के लिए जो है सूत्र क्या है हमारे पास में, टॉर्क के लिए हमारे पास में सूत्र है N I B A sine theta, ठीक है। और यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि जितने ज़्यादा चक्कर हो की संख्या होगी उतना ज़्यादा जो है इसमें बल आघूर्ण नजर आएगा। दूसरा, जितनी ज़्यादा धारा प्रवाहित होगी उतना ज़्यादा बल आघूर्ण नजर आएगा। फिर यहाँ पर ए जो है इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, मतलब ये जो हमारा क्रोड है और जो है ये जो तार के चालक के जो है कुंडली से घिरा हुआ है, इसका क्षेत्रफल जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा हमको बल आघूर्ण नजर आएगा। ये बल आघूर्ण धारा के मान को मापने में सहायता करता है। चूँकि जो है हमारे पास में जो चल कुंडली धारा मापी है वहाँ पे इस तरीके से एक आपको तीर दिखाई देता है और ये तीर जो है जैसे जैसे ये कुंडली घूमते जाती है वैसे वैसे ये तीर घूमने लगता है और इससे जो है धारा के मान का मापन होता है। ये तीर वापस से अपनी शून्य स्थिति पर आ जाए इसलिए यहाँ पर एक स्प्रिंग लगा हुआ है और ये स्प्रिंग क्या करता है, ये स्प्रिंग जो है इसको रीस्टोर करने का काम करता है, मतलब इसको दोबारा से शून्य स्थिति पर लाने का कार्य करता है। इसमें जो है लगने वाला बल आघूर्ण के अल्फा इस तरीके से जो है यहाँ पर जो है बल आघूर्ण हमको दिखाई देता है। सिद्धांत, ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है? हम बाएं हाथ का नियम लगाकर जो है यहाँ पर लगने वाले बल के मान को और बल के कारण जो है यहाँ पर कुल मिला के बल आघूर्ण के मान को बिल्कुल अच्छी तरीके से जान सकते हैं। तो इसका सिद्धांत क्या है? सिद्धांत है जब किसी धारावाही, जब किसी कुंडली से धारा प्रवाहित की जाती है और वह कुंडली चुंबकीय क्षेत्र पर स्थित हो तो वह एक बल का अनुभव करता है जो बल आघूर्ण लगाकर उसे घुमाने का कार्य करती है और इसके कारण हम प्रवाहित धारा के मान का मापन कर लेते हैं। प्रश्न अंक कितने मिलने वाले हैं आपको? 2022 का यह प्रश्न है, 5 अंक का यह प्रश्न है। तो आप लोगों की तैयारी हो गई होगी, मुझे ऐसा लगता है। इसके बारे में डिटेल हम लोगों ने एक बार और बात की हुई है, जो कि आपको फास्ट ट्रैक रिवीजन वाले आ, हमारे ही सेक्शन चैनल के जो है एक वीडियो में दिखाई देगा। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी और आप ज़रूर से उसे पढ़ें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।